हलो फ्रेंड वेलकम तो मैं चैनल अगयन नौव विल डिसकस टाइपस ऑफ पार्सर गैस बेसिकली पार्सर हमारा क्या होता है सिंटैक्स अनलाइजर होता है ठीक है हम यह अपना पार्सर में अल्रेड देख चुके हैं जो हमारे फेज़ फेज़ थे कि हमारा सेकेंड फेज हो तो टॉप डाउन पार्सर को भी हम दो तरीके में ब्रेक कर सकते हैं अगर कोई पार्सर गैस रॉंग होती है तो फिर हम उसके बाद भी चूज दिनेक्स पॉसिबिलिटी ठीक है हम एक पार्सरी बनाते है अगर हमारा वह सही नहीं होता है तो हम दुबारा से उसको बैक ट् ठीक है तो यह हमारी एक सिंपल सी टेखनीक होती है बूट फोर्स मेथड जिसको हम बोलते हैं ठीक है बैक्ट्रकिंग के अंडर हमारा या आता है और एक हमारा होते है गाइस टॉप डाउन पार्सर विदाउट बैक्ट्रकिंग यह हमने एक घंपल लेंगे प्रॉपर उसके हसाब से हमें उसको देखने वाले है अगर हम बोल्टम पर्सर की बात करते है तो एक टागरी आता है और एक अपलार नटेटर परस धेंग यह हमारा एक उनिक पार्सर होता है मतलब इसलिए हम इसको यो नहीं कह सकते हैं क्योंकि जितने भी आपके सारे parsers है ना कोई भी आपका ambiguous grammar पर काम नहीं करता है except of this particular parser यो कि आपका operator precedence parser है ठीक है so only use for operator grammar only ठीक है यह जो आपका parser होता है यह सिरफ एक operator grammar होती है इस पर ही work करता है operator grammar क्या होती है इसका एक separate video बनेगा guys जिसमें proper इसकी के बारे में discussion करने वाले हैं कि operator precedence parser होता क्या है basically okay and then हमारा एक LR parser करके होता है इसमें हमारी चार categories होती है main categories that is LR0, SLR1, LALR1 and CLR1 and अगर हम बात करते हैं कि इसमें LR parser को हम मतलब LRQ ले रहे हैं इसमें LR का basically मारा meaning क्या होता है मतलब LR का meaning simply यह होता है guys L means क्या होता है कि आपका जो हम string को scan करते हैं we scan it from what left to right हम उसको scan करते हैं और जो हमारा R यहां पे है LR parser में मतलब यहां पे जो R है इसका meaning क्या हो रहा है we are using what reverse of rightmost derivation तो यह हम अभी example भी देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि reverse of rightmost derivation हमारा कैसे हो रहा ठीक है in bottom up parser तो यह तो हमारा हो गया simple सा basic concept कि हमारा दो तरीके से हो सकते है top down और bottom up approach of parser ठीक है and simply इसमें हमारा without backtracking हो सकता है and with backtracking हो सकता है now एक बात और इसमें क्या important है सबसे बहली बात यहीं guys कि कोई भी parser आपका ambiguous grammar को नहीं लेगा except of this that is operator precedence parser दूसरा जो आपके यह हमारे top down parsers होते है guys they will not take what left recursive grammar and non-deterministic grammar ठीक है मतलब left recursive grammar अगर आपकी है तो यह parser उसमें top down parser को हम नहीं बना सकते है तब भी आप अपने top down parsers को guys नहीं consider कर सकते है okay तो that is the reason हमें left recursive grammar में तो उसको convert करते है right recursive grammar में non-deterministic grammar अगर हमारे को given है उसमें simply left factoring वाला concept लगा के उसको deterministic में convert करते हैं guys यह सब क्या concept होता है non-deterministic grammar क्या होती यह already वीडियो जो डली भी है यह playlist चल रही है okay तो उसमें आप चेक करते हैं link आपको description में जाएगी तो उसमें हमारा एक video था guys left factoring नाम से तो उसमें पूरा concept discussed है non-deterministic grammar का okay तो यह scenario होता है यह हमारा left recursive grammar को नहीं ले सकता है and non-deterministic grammar हमारे नहीं होनी चाहिए to make what guys अपना top down parser okay so this is the important thing and guys एक और चीज नोट कबने वाले यह पर क्या है कि suppose हमारे हमें brute force method होता है मतलब हम अलग-अलग possibilities को check करते है ना पूरा कि एक गलत है दूसरे को check किया then so on तो हमारा backtracking वाला अप्रोच हो गया और जो हमारा without backtracking वाला अप्रोच होता है guys इस पर हमारा क्या concept होता है we will generate the string exactly as it is required ठीक है मतलब हमको ऐसा नहीं करना पड़ेगा कि हमने एक अपना पार्सरी बनाया फिर उसके आथ दुबारा से में backtracking करना पड़ा करना हम उसी तरीके से इसको डिराइब करेंगे so top-down parsers without backtracking जो हमारे होते है they generate the string exactly as it is required ठीक है यह हम अपने future अपना simply shift reduce parsers भी बोलते हैं और simply sr parser भी इसको बोला जाता है now guys यह देखते हैं कि कौन सी type of grammar जो है accept करते हैं कौन सी type of parsers ही कि तो simply ambiguous grammar की जो हम बात करते हैं friends तो top-down parsers आपके उसको accept नहीं करते हैं bottom-up parsers भी accept नहीं करते हैं exception क्या था हमारा guys operator precedence parser ठीक है यह हम अल्रे नहीं देख चुके है and when we talk of unambiguous grammar obviously आपके top-down parsers भी उसको accept कर लेंगे और आपका bottom-up parsers भी उसको accept कर लेंगे ठीक है simply अपना parser आराम से बन जाएगा हमने देखा क्या top-down parsers जो है हमारा left recursive grammar को नहीं लेता है तो simply this will not work in this case left recursive grammar होगी तो top-down parser नहीं बन पाएगा and अपना bottom-up parser बन जाएगा आपके non-deterministic grammar अगर होगी तो नहीं बन पाएगे तो यहाँ पर problem आजएगी नहीं बन पाएगे bottom-up parser बन जाएगे कोई problem नहीं आएगी and simply if your grammar is deterministic obviously आपका top-down parser भी बन जाएगा यह हमारा scenario होगा है कि अगर हमारी किसी type की grammar given है अगर तो किसके लिए हम top-down बना सकते हैं parser और किसके लिए bottom-up parser बना सकते हैं now guys simple definition लिखी है parser की already हम जानते हैं कि parser को हम syntax analyzer भी बोलते हैं and it is our second phase of our compiler and इसमें हमारा होता क्या था friends simply हमारे जो tokens बनते थे वो उसको input लेता था and with the help of what context-free grammar उसको वो convert करता था into what parse tree this is also called syntax analyzer now guys जब हम बात करते हैं top-down parser की तो simply जैसे हमारा को नाम सजेस्स कर रहा है हम अपने parser को इस तरीके से हमारा build होगा parser बनेगा कि we will start from the start symbol and ending हमारी होगी terminals ठीक है and simply आपका top-down parser reference it follows what leftmost derivation कैसे करता है वो भी मैं आपको example के साथ proof में दिखाऊंगा and अगर आपको simply definition देखने है तो we can also say it generates a parse tree for the given input string with the help of the grammar production by expanding the non-terminals ठीक है यह आपका simple सा general सा definition हो गया और simple भास में हम बात करें तो it starts from the start symbol और अपना end होता है terminals पे तो guys यह होगी हमारा top-down parser की definition and when we talk about what bottom-up parser बिल्कुल वही scenario है top-down का ultra approach bottom-up हो जाएगा तो इसमें हम क्या करेंगे start करेंगे अपने terminal से ठीक हम अपना parse tree होता है उसके terminal से start करेंगे और simply हम उसको उपर-उपर grow करते जाएंगे till the time what जब तक हमारा end हो जाएगा start symbol तक ठीक है तो यह हो गया simple सा definition and guys it uses diverse of rightmost derivation अभी हम example दिखेंगे उसके थुरू आपको और बेटर समझ मा देगा ठीक है इस चीज को आप दिहान दखना है simply अगर आपको definition लिखनी है तो आप simply यह भी लिख सकते है and in short हमारा मुद्धा यह है कि it starts on the terminals and ends up on the start symbol so guys suppose करते हैं एक example लेते हैं हमको यह production given है and what we are supposed to do is हमको यह वाला stream derive करना है ठीक है इस से और हम पहले अपना प्रोच देख रहे है top-down parsing के अप्रोच ठीक है we are constructing a top-down parser तो सबसे पहले हमने क्या क्या हमें start symbol से start करना होता है that's why simply s will derive a a b simply मार पास a की production तो simply मैंने वही ले लिया okay now अब हम इसको expand करेंगे तो हमको देखना है कि हम इसको कैसे expand करेंगे simply so what we will see is a से हमारी क्या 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 productions है a से हमारी a b c है और b b है ठीक है तो हमारा को दोनों में से कोई एक choice बना लेनी पड़ेगी तो let us say हमने यहां पे इसको ले लिया a will derive what a b c में आप simply ब्रेक हो जाएगा and simply इस a के बदले हमारा b replace कर देते है and simply इस b के बदले हमारा b will derive what d okay तो यहां पे मारा आ गया d okay so when we see the yield of the partial तो हमारा क्या होगा guys a b b c d and e okay simply हमारा हो गया a b b c d and e ठीक है तो हमारा string जो है जो था हमारा simply derive हो गया तो यह तो हमारी क्या होगी guys top down approach मतला top down parsing के approach but guys इस में हमको क्या decision make करना पड़ रहा है मतला जैसे कि suppose लेखे यहां पे तो हमने simply a की production थी s derives a a b e तो simply हमने s को break किया a a b e में and simply इस वाले point में हमको यह decision लेना है main decision क्या लेना है कि हमको कौन सी production चूज करनी है either I should choose this production और I can choose this production तो मेरे को यहां पे यह decision लेना है main important तो वही चीद मैं लिखिए है top down parsing में at every point we have to decide what is the next production we should use या फिर we should choose ठीक है मतला हमको कौन से production को चूज करना है जहां प top-down parsing का now what we are supposed to do is हमको एक और अपना यही parse tree generate करना है but with the help of what bottom-up approach हम यूज करने वाला है parsing की यही हमारी production है यही हमको string generate करना है guys हमार पास string यह है so what we will do is हम terminals का use करेंगे मतलब हम bottom से start करेंगे and we will move to the top of the parse tree now main decision guys जो हमको यहां पर लेना पड़ेगा using this bottom approach हमको क्या करना पड़ेगा कि हमको reduce कब करना है basically हना मतलब क्योंकि हमार को तो यह string given up हमको क्या पता कि हम इसको कहां से reduce करना start करेंगा कि A से करे B से करे या C से करे तो हमको यह main decision लेना पड़ता है starting में तो let us say हम यहां पर इसको reduce कर रहे है B is getting reduced to A okay इस production के ताप से A is deriving B and let's say A is deriving ABC तो simply A हमारा यह है B हमने लिया C लिया तो ABC is deriving what A okay तो यह हमारा scenario हो गया and guys simply आपका B is deriving D तो हम पना B जो है हमारा derive कर रहा है D okay and guys simply at the end हमारा S is deriving what A A B E तो simply हमारा A A B and simply यहां से आगया E तो यहां से हमारा आगया S okay तो यह guys हमारा construction हो गया पार्स टे का using this bottom of approach हमको बस यहां पर main decision क्या लेना था कि हमको starting symbol ढूटना है कि हमको कहां से start करना है so main decision we have to make is when to reduce the given terminal okay यहां पर हमारा उपर वाले में क्या scenario था हमें क्या major decision लेना था what production to choose और यहां पर हमारा को क्या decision लेना पट रहा है when to reduce so when to use when to choose and when to reduce अभी friends हमने पीछे क्या discuss क्या था कि जो हमारा top-down parser है जो कि हमने भी बनाया है it follows what leftmost derivation हम देखते हैं वह हमारा कैसे use कर रहा है okay so let us see so S is driving what A A B E तो हम देखते हैं अगर हम leftmost derivation बनाते हैं तो हमारा वही concept यहां पर हमारा parse c generate हो रहा है के नहीं हो रहा है so guys अगर हम leftmost derivation की बात करते हैं तो हमको leftmost non-terminal जो है उसको replace करते हैं okay so we will replace the A here simply हम कहेंगे इस A को हम replace करते हैं ABC से तो let's say ABC and then simply BE इस वाले A को guys हम replace कर देते हैं let's say B से so it will become A B B C then BE and at the end इस वाले B को हम replace करते हैं simply तो हमारा हो जाएगा A B B C D E okay so this is the strange जो कि हमको चाहिए था तो guys यही वाली approach हम यहां पर follow कर रहे हैं देख सकते हैं ठीक है कैसे इसको हम follow करते हैं कुछ बच्चे पूच सकते हैं जैसे कि देखे S is driving what A A B E so simply A B E हो गया and guys उसके बाद simply हमने इस वाले A को break किया into what A B C में तो हमने इस वाले A को break किया A B C में है न और फिर उसके बाद हमने इस वाले A को replace किया कंसेट को यूज करते हैं हमने अपना इवाला पार्स्टी चनेट किया हम कह सकते हैं that our top-down पार्सर uses what leftmost derivation technique अब गाइस अगर आपको नहीं समझ मा रहा है तो इसका वीडियो अल्री डला हुआ है आप चेक कर सकते हैं लिंक आपको description मिल जाएगी पूरी playlist की होगे तो उसमने पूरा discuss किया था what is leftmost derivation and what is rightmost derivation and हमने बोला था कि जो हमारे bottom-up पार्सर है वह हमारा क्या follow करते है guys rightmost derivation in reverse order तो हम वह देखते हैं कैसे हो रहा है now friends हमको set of production जो given थे मैंने आपर दुबारा से लिख लें तो we were given these set of productions अगर हम simply अपना past tree को derive करते हैं अगर हम इसकी rightmost derivation देखते हैं okay तो कैसे होगा simply s is driving what a a b to rightmost derivation because that's why हम इसका rightmost non-terminal है उसको हम replace करेंगे तो हमने सबसे बहले b को replace किया guys तो b derives d हमने यह वाली production इसको replace कर दिया okay and afterwards इस वाली अपनी जो production है guys हमारी तो simply हमने इसमें देखा कि हमारा rightmost non-terminal कौन सा है rightmost non-terminal हमारा a है so that's why हमने simply a को replace किया guys a drives a b c से so simply इस a के बदले हमारा आ गया a b c now इस वाली पूरी production में हमने देखा rightmost हमारा non-terminal कौन सा है rightmost non-terminal आपका a है तो simply आपने a को replace किया guys b से तो a drive b यह हमारी एक production थी okay तो this is the scenario यह तो हमारी होगी क्या rightmost derivation अब हम क्या कह रहे है कि bottom up parser जो है हमारा it follows rightmost derivation but in reverse order है उल्टे order में वो उसको follow करता है उल्टे order में कैसे follow कर रहा है let's see उल्टे order में guys इस तरीके से follow कर रहा है क्यों की देखें अब जैसे कि suppose for an example हमारे पास ही वाला string जिमेंता है a b b c d e so guys अगर हम इसको उल्टे में देखते चलते हैं तो हमारा जो b reduce हुआ है a से हमारा b production निकलाता है sequence में follow करते जा रहे है and guys simply हमारा a a d e बन गया था a a d and e and afterwards हमने क्या क्या इस वाले d को हमने replace किया b production से simply हमने यह वाला d लिया इसके बतले बी replace किया and at the end हमने a a b e जो हमारा बचा था that is a a b and e इसको हमने पूरा replace कर दिया with the help of what s because s was driving a a b ठीक है तो इस उल्टे reverse order में हमने मतला rightmost derivation के reverse order है इसको हमने follow करके अपना bottom up parser बना लिया okay so this is the thing bottom up parsers आपके rightmost derivation को follow करते है button reverse order okay so this is the scenario so that's it guys video चले लिएक करना शेर करना subscribe करना भाय के चनल को ऐसे बहुत सारे videos आके मिल दे रहे हैं आपको